प्रॉपर्टी से कमाया पैसा प्रॉपर्टी में लगाकर प्रॉपर्टी को बढ़ा लेते हैं। पंद्रह गुना, बीस गुना तक हो गई है। बहुत इजी बिजनेस है। अयोध्या में जिन लोगों ने प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट किया था, कहां पर लाल डोरा की जमीन होती है, कहां पर रजिस्ट्री होती है, कहां पर आपने प्रॉपर्टी दिखाना तो सीख लिया, लेकिन जब आपस में डील हो तो बयाना रसीद कैसे फाड़ते हैं। दोस्तों मेरा आप लोगों से एक प्रश्न है, आप बिजनेस करना चाहते हैं, पैसा कमाना चाहते हैं, लेकिन आपके पास कोई प्रोडक्ट नहीं है, मैन्युफैक्चरिंग की नॉलेज नहीं है, ट्रेड करने के लिए भी एटलीस्ट मटेरियल खरीदने के लिए भी आपके पास बजट नहीं है। अब हम क्या करें ऐसा कि भाई मेरे पास कुछ ना होने के बावजूद भी मैं बिजनेस कर लूं, पैसा कमाना शुरू कर दूं। आज इसी विषय पर बात करने वाले हैं। आपको पता है real estate एक ऐसी industry है जो हमेशा बूम पर रहती है और आज का रेट और आने वाले दस साल के रेट में जमीन आसमान का अंतर होने वाला है। ऐसे में जो लोग सही तरीके से प्लानिंग करें, चीजों को सीखें और समझें और अमल करें, तो बिना पैसे लगाए, कहते चवन्नी भी नहीं लगाई लेकिन पैसा बहुत कमाया है। बड़े अगर लोगों से अगर बात करेंगे जो प्रॉपर्टी डीलिंग का काम करते, कहते चवन्नी भी नहीं लगाई लेकिन पैसा बहुत कमाया है। और घटिया डायलॉग भी अगर बोलूं तो क्या पैसा जमीन का या कमीन का, या तो प्रॉपर्टी डीलर बन जाओ या कमीने बन जाओ। तो मैं यहाँ कमीने बनने की बात नहीं कह रहा, मैं बात कर रहा हूं ऐसे बिजनेस के बारे में जहां हींग लगे ना फिटकरी और रंग चोखा भी आ जाए, और वो बिजनेस है real estate का business. How to start real estate business without money. मेरा कहने का मतलब ये नहीं है कि आपने करोड़ों रुपए इन्वेस्ट किया, एक लैंड खरीदा, construction किया और फ्लैट बनाकर बेचना शुरू कर दिया। हम तो बात करेंगे हींग लगे ना फिटकरी और रंग चोखा आ जाए, और वो बिजनेस है real estate, और real estate में कमीशन एजेंट। इसको शुरू कैसे करना है, उसकी क्या स्ट्रेटेजी होनी चाहिए, किस तरह से प्लानिंग करनी है, सारा मैं आपको बताने वाला हूं। वो डायलॉग तो आपने सुना होगा ना कि एक भी बच्चा छूटा तो सुरक्षा चक्र टूटा, पल्स पोलियो अभियान। यही बात मैं आपको बताने वाला हूं। इस वीडियो में एक भी लाइन अगर छूटी तो समझ लीजिए इनकम कमाने की लाठी टूटी। तो इसी बारे में बात करेंगे। सबसे पहले आपको काम क्या करना है, identify area where you want to start. ये आइडेंटिफाई करो कि मैं किस जोन में काम करना चाहता हूं। कई बार आप एक ऐसे जोन में रहते हैं जहां पर प्रॉपर्टी की वैल्यू कम है और सेल परचेज कम होता है, तो ऐसा एरिया आइडेंटिफाई करो जहां पर नया construction चल रहा है, लोग ज्यादा प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट कर रहे हैं, सेल परचेज कर रहे हैं, फ्यूचर ग्रोथ पॉसिबिलिटी बहुत अच्छी है। जैसे पिछले कुछ ही महीनों में अयोध्या में जिन लोगों ने प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट किया था उनकी कीमत दस गुना, बारह गुना, पंद्रह गुना, बीस गुना तक हो गई है। तो ऐसी जगह पर ट्रेड की अपॉर्चुनिटीज बहुत ज्यादा हैं, तो एरिया आइडेंटिफाई करो। उसके बाद आइडेंटिफाई करो कि उस एरिया में आप किस कैटेगरी में काम करेंगे। अब real estate की भी ना अलग-अलग कैटेगरी होती है। जैसे आप residential property में डील करते हैं, अब रेजिडेंशियल में भी अलग है कि आप जड़ समेत मकान बेचते हैं या फ्लैट बेचते हैं, या रेजिडेंशियल में आप फ्लोर बेच रहे हैं, या रेजिडेंशियल में आप लैंड बेच रहे हैं। तो आपने क्या देखा, पहले रेजिडेंशियल करना है या कॉमर्शियल करना है। कॉमर्शियल में अगर शॉप हो गया, ऑफिसेज हो गए, वर्किंग प्लेस हो गए, उसके बाद इंडस्ट्रियल एरिया या एग्रीकल्चरल एरिया। ये आपको आइडेंटिफाई करना है कि मैं किस फील्ड में मास्टरी कर लूं। कहते हैं ना कि हर कंपनी का कोई फ्लैगशिप होता है, जैसे हमारी कंपनी का फ्लैगशिप प्रोडक्ट क्या है, स्टेनलेस स्टील से बने प्रोडक्ट्स। बेचते तो हम वुडन के भी है ना, लेकिन हमारा फ्लैगशिप क्या है, स्टेनलेस स्टील। ऐसे ही प्रॉपर्टी डीलर का जो होता है एक फ्लैगशिप होता है कि भाई ये तो रेजिडेंशियल करता है, ये कॉमर्शियल करता है, इंडस्ट्रियल करता है, एग्रीकल्चरल करता है, क्योंकि हर एक फील्ड अपने आप में एक बहुत बड़ा फील्ड है। तो ये आइडेंटिफाई करो किस फील्ड में काम करना है। आप जिस सिटी में काम करना चाहते हैं वहां सबसे बड़ा फील्ड है कौन सा। मान लो आप काम तो करना चाहते हैं सदर बाजार में, लेकिन वहां पर आप करते हैं एग्रीकल्चरल लैंड का, तो वहां तो एग्रीकल्चरल लैंड है ही नहीं ना। आपको ये देखना है कि आपके आसपास किस तरह की कैटेगरी का काम हो रहा है। दूसरा, आइडेंटिफाई स्कोप ऑफ वर्क, कि आपको काम करना क्या है। आप renting का काम करना चाहते हैं या आप लीज का काम करना चाहते हैं, sale purchase on commission basis करना चाहते हैं या construction एंड कोलैबोरेशन करना चाहते हैं। समझ लेते हैं। renting का मतलब है एक बंदा प्रॉपर्टी किराए पर देना चाहता है, एक लेना चाहता है, दोनों को मिलवाना, पंद्रह दिन का एक महीने का कमीशन चार्ज कर लेना, तो renting का काम कर सकते हैं। आप देखो बहुत सारे बोर्ड पोस्टर्स आपने देखे होंगे, टू लेट किराए पर उपलब्ध है या टू लेट की सर्विसेज हम प्रोवाइड करते हैं, मतलब अगर आपको जगह चाहिए तो हम प्रोवाइड करेंगे। कई जगह क्या होता है वो टू लेट भी करते हैं, सेल परचेज भी करते हैं, construction भी करते हैं, कोलैबोरेशन भी करते हैं, लेकिन ये वो लोग करते हैं समृद्ध होते हैं और पैसा इकट्ठा कर लेते हैं। प्रॉपर्टी से कमाया पैसा प्रॉपर्टी में लगाकर प्रॉपर्टी को बढ़ा लेते हैं और अपनी इनकम में इजाफा कर लेते हैं। दूसरा लीज, क्या आपके लिंक में अच्छे अच्छे ब्रांड, अच्छी कंपनी, अच्छे आउटलेट्स हैं जिनको आप लीज पे प्रॉपर्टी दिलवा सकते हो? तो आप ऐसे एरिया में सर्च करें जहां इन्वेस्टर्स ने इस तरह की प्रॉपर्टी खरीदी है और वो लीज पर देना चाहते हैं, और आपके लिंक में अगर ब्रांड हैं या आप एडवर्टीजमेंट करके ब्रांड से कोलैबोरेट कर सकते हैं तो आसानी से आप लीज का बिजनेस कर सकते हैं। Sale purchase on commission basis, जरूरी नहीं कि आप अपनी investment करके ही सेल परचेज करें। एक होता है व्यक्ति बेचने वाला, एक होता है खरीदने वाला, लेकिन जो डीलर है वो कमीशन एजेंट होता है। एक परसेंट कमीशन सेल करने वाले से, एक कमीशन परचेज करने वाले से, तो कमीशन बेसिस पर काम कर सकते हैं। उसके साथ construction एंड कोलैबोरेशन का कर सकते हैं, दोनों थोड़ा सा डिफरेंट है। construction का मतलब हो गया आपने लैंड पर बिल्डिंग बनाना शुरू कर दिया, या कोलैबोरेशन का मतलब क्या, लैंड किसी और का, investment आपका, आपने बिल्डिंग बनाई, कुछ फ्लोर उसको दी, कुछ पैसा दिया या लिया और बाद में फ्लोर्स बेचना शुरू कर दिया, तो construction कोलैबोरेशन का काम कर सकते हैं। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट बात है कि आपने ये तो सोच लिया कि मुझे करना है प्रॉपर्टी से रिलेटेड बिजनेस, किसी भी एक पर्टिकुलर स्ट्रीम से रिलेटेड बिजनेस, किसी भी एक तरह की सर्विस से रिलेटेड बिजनेस, लेकिन इसका एक्सपीरियंस मैं कहां से लूं? आज ना प्रॉपर्टी डीलर्स के पास वैकेंसी हमेशा अवेलेबल रहती है। वो कहते हैं जितने भी लड़के मिल जाएं उतने ही कम है। क्यों? क्योंकि वो फिक्स सैलरी पे नहीं करते हैं, क्लाइंट के साथ डील होने पर कमीशन का कुछ पार्ट देते हैं। तो यहां पर जॉब अपॉर्चुनिटी बहुत ज्यादा होती है। सबसे पहले आप एक्सपीरियंस ग्रैब करें जॉब करके, ताकि आप डीलिंग स्किल सीख सकें कि कंज्यूमर को, बायर को प्रॉपर्टी कैसे दिखानी है, कैसे उसके बारे में समझाना है, उसके साथ में प्रोसीजर एंड डॉक्यूमेंटेशन को समझ सकें।
आपने प्रॉपर्टी दिखाना तो सीख लिया, लेकिन जब आपस में डील हो तो बयाना रसीद कैसे फाड़ते हैं? देसी लैंग्वेज बोल रहा हूँ, प्रॉपर्टी डीलर को बयाना कैसे एग्रीमेंट करते हैं, फिर उसके बाद में कम जिस प्रॉपर्टी की रजिस्ट्री होगी कहाँ होगी, कैसे होगी, कैसे रजिस्ट्री एग्रीमेंट बनेगा, पेमेंट कंडीशंस क्या होंगी, ये कब आपको समझ में आएगा? जब इसका प्रैक्टिकल नॉलेज जब आप लेंगे। और प्रैक्टिकल नॉलेज कहाँ मिलने वाला है? एक्चुअल प्रॉपर्टी डीलर के ऑफिस में जो लोगों के साथ डील कर रहा है। तो प्रोसीजर क्या है, डॉक्यूमेंटेशन क्या है, लीगल फॉर्मेलिटीज की नॉलेज को ग्रैब करना। और ये कैसे आप कर सकते हैं? ये केवल तभी आप कर सकते हैं जब पर्टिकुलर जोन में आपको पेपर्स की पूरी नॉलेज हो। हर सिटी, हर डिस्ट्रिक्ट, हर जोन, हर कस्बे में पेपर और डॉक्यूमेंटेशन का जो प्रोसेस है ना डिफरेंट होता है। तो लीगल फॉर्मेलिटीज क्या है, कहाँ पर चकबंदी होती है, कहाँ पर हदबंदी होती है, कहाँ पर लाल डोरा की जमीन होती है, कहाँ पर रजिस्ट्री होती है, कहाँ पर जीपीए फॉर्म होता है, कहाँ पर जीपीए के बाद और बाकी फॉर्मेलिटीज होती हैं। तो वो कब पता लगेगा? जब हम उस सिटी में, उस जोन में, उस डिस्ट्रिक्ट में काम करेंगे। तो ये नॉलेज कहाँ मिलेगी? एक्चुअल प्रॉपर्टी डीलर के यहाँ पर। उसके बाद क्लोजिंग स्किल, आप देखो जो बहुत स्मार्ट, चालाक, चतुर प्रॉपर्टी डीलर है ना, वो डील क्लोज कराने में बहुत बड़ा रोल प्ले करते हैं। जैसे एक बायर है, वो एक करोड़ की प्रॉपर्टी बेचना चाहता है, बट जो सेलर है वो नब्बे लाख रुपए में खरीदना चाहता है। और प्रॉपर्टी डीलर को पता है जब तक रेट पटेगा नहीं आपस में, जब तक डील होगी नहीं, और डील होगी नहीं तो कमीशन मिलेगा नहीं। तो वो कोशिश करता है कि सेलर को और नीचे लेकर आए और बायर की इन्वेस्टमेंट को बढ़वाया जाए। तो बीच में कहता है अरे भाई साहब ना आपकी ना आपकी पिचानवे लाख रुपए में डन करते हैं, अरे भाई साहब मैं हूं साथ में। तो कहने का मतलब आपकी जो क्लोजिंग स्किल्स है ना, वो बड़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेंगे कि आपकी प्रॉपर्टी की डील आपस में हो और बायर और सेलर दोनों के मन में ये विश्वास हो कि ये प्रॉपर्टी डीलर आसानी से हमारी डील कराएगा, पेपर में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, पेमेंट का कोई लगड़ा नहीं होगा, रगड़ा नहीं होगा, झगड़ा नहीं होगा, और साथ साथ जब पोजीशन लूंगा तो कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी और भविष्य में मेरे ऊपर कोई लीगल फॉर्मेलिटी होने वाली नहीं है, लिटिगेशन में आने वाला नहीं हूं। ये विश्वास होता है एक प्रॉपर्टी डीलर के ऊपर, तभी एक बंदा डीलर के थ्रू काम करता है। उसके बाद जब आप ये सारी चीजें सीख जाएं तो दो चार डील, पांच दस डील, पच्चीस तीस डील बिना ऑफिस बिना सेटअप के आप करें, क्योंकि यहाँ डील तो आप कर ही रहे हैं ना अपने प्रॉपर्टी डीलर के साथ। बाद में एज ए फ्रीलांसर कर सकते हैं, लोकल एडवर्टीजमेंट कर सकते हैं, ढाई सौ रुपए के एक हज़ार विजिटिंग कार्ड छपवा के बंटवा सकते हैं कि भैया मैंने प्रॉपर्टी डीलर का काम शुरू किया है। जरूरी थोड़ी कि ऑफिस सेटअप बनाए। और जैसे ही आपका काम व्यवस्थित होने लग जाए, प्रॉपर्टी की डील होना शुरू हो जाए, तो मेक एन ऑफिस सेटअप, अपना एक ऑफिस सेटअप बना के तैयार करें। ऑफलाइन और ऑनलाइन प्रमोशन करना ना भूलें, क्योंकि किसी भी बिजनेस में सेल्स का वॉल्यूम लाने के लिए मार्केटिंग बड़ी इंपॉर्टेंट है। आप देखिए प्रॉपर्टी डीलर रेगुलर मार्केटिंग करते हैं, किराए के लिए संपर्क करें, गुप्ता जी किराए वाले, शर्मा जी प्रॉपर्टी डीलर, है ना। तो पर्टिकुलर आइडेंटिटी के साथ भी लोग काम करते हैं, जरूरी नहीं कोई ब्रांड हो, बिना ब्रांड के भी लोग करोड़ों रुपए प्रॉपर्टी में बना लेते हैं। तो आप प्रमोशन शुरू करें, जैसे ऑफलाइन में क्या हो गया, leaflet, poster, brochures, wall paintings, one to one meeting, है ना। और ऑनलाइन में फेसबुक, इंस्टाग्राम, यूट्यूब के थ्रू भी आप प्रॉपर्टी की एडवर्टीजमेंट मार्केटिंग कर सकते हैं। उसके बाद get client and start your business.
लीड्स आए, रेगुलर फॉलो करो, क्योंकि डीलिंग स्किल्स आपने सीख ली, प्रॉपर्टी की डिटेल्स आपके पास हैं। और एक और बात, अगर आपके पास बहुत सारे प्रॉपर्टी ओनर रजिस्टर्ड नहीं है तो कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर आपके पास बायर है तो कोई दूसरा प्रॉपर्टी डीलर अपनी प्रॉपर्टी जो उसके लिंक में वो दिखाने के लिए तैयार हो जाएगा। वो कहता है अपनी साइड का कमीशन आप रख लेना, मेरी साइड का कमीशन मैं रख लूंगा। बहुत ईजी बिजनेस है। लिंक, रेफरेंस एंड नेटवर्क का बिजनेस है। जितना बढ़िया नेटवर्क बनता जाएगा, धीरे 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 आप कमीशन एजेंट से प्रॉपर्टी बायर सेलर बन जाएंगे और धीरे धीरे बायर सेलर से construction कंपनी आप खड़ी कर लेंगे। आज बहुत सारे प्रॉपर्टी डीलर कम इन्वेस्टमेंट में कोलैबोरेशन में भी काम कर रहे हैं। बेस्ट अपॉर्चुनिटी है उन लोगों के लिए जिनके अंदर अच्छी कम्युनिकेशन स्किल है, कन्विंसिंग स्किल है, पर्सनैलिटी इस तरह की है कि लोगों को कन्विंस कर सकते हैं, बिना इन्वेस्टमेंट के पैसा कमाया जा सकता है। कोई फर्क नहीं पड़ता कि वर्तमान में आप किस परिस्थिति में हैं, फर्क इस बात से पड़ता है कि भविष्य के लिए आप क्या तैयारी कर रहे हैं और उस तैयारी को करने के लिए किस तरह के लोगों के आप साथ हैं। इसलिए अपना नेटवर्क स्ट्रांग बनाएं, लाइक माइंडेड पीपल के साथ जरूर मिलें। इसके अलावा यदि आपके मन में कोई भी प्रश्न हो कि किस बिजनेस के बारे में बिना इन्वेस्टमेंट में शुरू किया जा सकता है, सीखना चाहते हैं, समझना चाहते हैं या उस पर वीडियो चाहते हैं, तो मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं डॉक्टर Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।